So guys Indian bikes driving 3D game के अंदर आ चुका है एक हल्क और भाई इसने हमारी पूरी सिटी को तोड़ फोड़ के रख दिया है। अब भाई ये आगे क्या करने वाला है और मैं इसे रोक सकता हूं या फिर नहीं, जानने के लिए इस वाली वीडियो को एंड तक देख लेना। सो गाइस एक और सुहाना सा दिन और मैं यहाँ पर सोकर उठ चुका हूँ। और भाई आज मैं सोच रहा हूँ कि आज है ना अपनी सिटी के अंदर भाई हम घूमने के लिए चलते हैं यार, काकि भाई मौसम है ना एकदम मस्त हो रहा है यार। लेकिन भाई काम करते हैं, उससे पहले भाई टीवी चला करें ना, आज की न्यूज व्यूज देख लेते हैं भाई, न्यूज क्या है भाई आज की। अबे यार ये क्या बता रहे हैं भाई न्यूज के अंदर, हमारी सिटी में एक हल्क आ चुका है और भाई इसने तो सारी की सारी बिल्डिंग वगैरह भाई सब कुछ तोड़ दिया यार अपनी सिटी की। अरे भाई साहब अब तो यार मैं इस वाली सिटी के अंदर बिल्कुल भी नहीं रहने वाला। मैं काम करता हूँ भाई, मैं ना यहाँ से फटाफट से भाई भाग कर चले जाता हूँ यार, क्योंकि भाई वो हल्क है ना मेरे ही घर की तरफ आता हुआ लग रहा है। बाकी भाई जल्दी जल्दी से मैं यहाँ से भाग जाता हूँ। एक सेकंड यार, मेरा सामान कैसे छोड़ सकता हूँ यार मैं, फटाफट से भाई ऊपर चलते, मेरा जितना भी सामान वगैरह है वो सारा मैं समेट लेता हूँ और यहाँ से भाई भाग कर ना सीधा अपने मम्मी पापा के विलेज में भाग कर चले जाता हूँ भाई। तो चलो यार सारा का सारा सामान तो मैंने भर लिया है, अभी भाई फटाफट से यहाँ से चलते हैं यार, इससे पहले कि हल्क है ना यहाँ पर आ जाए और मुझे और मेरे घर को भी तोड़ फोड़ के रख दे यार। तो चलो भाई जल्दी जल्दी से यहाँ पर भाग कर चलते हैं। मेरी बाइक किधर है यार, मैं किधर, हाँ इधर पार्क है भाई। तो चलो यार जल्दी जल्दी से मैं मेरी बाइक उठाता हूँ और यहाँ से भाई सीधा भाग कर चलता हूँ यार अपने विलेज की तरफ। वहां पर है ना भाई शायद से मैं सेफ हूँ यार, क्योंकि भाई हल्क है ना बड़े बड़ी बिल्डिंग्स तोड़ रहा है यार, और तुम्हें पता होगा विलेज के अंदर यार छोटे छोटे घर होते हैं, ठीक है। तो मैं जल्दी से भाग कर चलता हूँ और वहां पर भाई छिप कर रहने लग जाता हूँ, ठीक है, इससे पहले कि हल्क मुझे मार दे। तो चलो यार जल्दी जल्दी से चलते हैं अपने विलेज की तरफ एंड वहां पर मैं रहने वाला हूं भाई अभी से। तो चलो यार सामने की तरफ तुम देख सकते हो भाई अपना विलेज यहाँ पर आने ही वाला है। और भाई अभी है ना मैं बिल्कुल सेफली यानी कि भाई कोने कोने से छिपते छिपते भाई अपने विलेज की तरफ जा रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं सिटी के बीच से चले जाता तो भाई हल्क मुझे पकड़ कर मार भी सकता है यार। तो चलो भाई ये रहा अपना विलेज, अब से है ना मैं यहाँ पर रहने वाला हूँ, क्योंकि भाई यहाँ पर है ना शायद से हल्क नहीं आएगा। बाकी चलो यार धीरे से यहाँ पर अंदर चलते हैं एंड बाइक को भी मैं छिपा देता हूँ। और भाई यहाँ पर फ्रैंकलिन के भाई मम्मी पापा भी रहते हैं, तो मैं यहीं पर है ना रहने वाला हूँ अब से। तो चलो भाई यहाँ पर ये ठीक है, ठीक है, यहाँ पर हमने बाइक को पार्क कर दिया। अभी चलते हैं भाई सामने की तरफ जो अपना घर है ना उसके अंदर है। बाकी हाँ भाई चलो यार अंदर जाकर सब कुछ मैं अपने मम्मी पापा को बता देता हूँ। तो चलो गाइस मैंने सारा सामान वगैरह घर के अंदर रख दिया है और सारी बातें भी फ्रैंकलिन के मम्मी पापा को बता दिया है। और भाई वो लोग कह रहे हैं कि हमें ना इसे छिप कर नहीं रहना है भाई, जाकर हल्क से लड़ना है। मतलब भाई क्या बात करें यार। फिर भाई जो फ्रैंकलिन के दादाजी है ना, उन्होंने हमें एक ऐसी बात बता दी है जिसके बाद अब मैं हल्क से लड़ने के लिए जाने वाला हूं। मतलब भाई उन्होंने कहा है कि वो एक साइंटिस्ट है, ठीक है, और उनके पास भाई तीन ऐसी चीजें हैं जिसको अगर हम ढूंढ कर भाई उसे पी लेंगे ना तो भाई हम हल्क जितने बड़े हो जाएंगे और हमारे अंदर हल्क उतनी पावर आ जाएगी भाई। अब भाई ये सुनने के बाद भाई मेरे अंदर एकदम जोश आ चुका है कि भाई हम है ना हल्क से लड़ेंगे भाई। अब देखो और उन्होंने ना मुझे तीन वीडियोस भेजी है, तो चलो भाई सबसे पहले तो एक वीडियो चला कर देख लेते हैं। तो चलो गाइस पहली वीडियो तो मैंने यहाँ पर लगा दी है। और भाई ये क्या है यार, ये तो अपना पेट्रोल पंप है, लेकिन इसके ऊपर भाई ये कुछ ग्रीन कलर की मेडिसिन है यार।
मुझे लगता है कि हमें है ना इसे जाकर सबसे पहले कलेक्ट करना है। तो भाई देखो यार बिना किसी देरी के ना मैं फटाफट से वहां पर जाने वाला हूं। इससे पहले भाई हल्क है ना मेरा जाकर भाई घर को भी तोड़ फोड़ के रख दे, ठीक है। तो चलो भाई जल्दी से अपनी जेड एक्स टेन are उठाते हैं और भाई मुझे है ना एकदम संभल कर जाना है, क्योंकि भाई मुझे है ना सिटी के कोने कोने से जाना है। भाई अगर मैं बीच में से जाऊंगा तो भाई हल्क तुम्हें पता ही होगा यार, वो मुझे मार देगा। तो चलो यार जल्दी जल्दी से चलते हैं भाई अपने पेट्रोल पंप की तरफ और वहां पर जाकर भाई उस ग्रीन वाली मेडिसिन को कलेक्ट करते हैं। तो चलो भाई फाइनली मैं अपने पेट्रोल पंप की तरफ आ चुका हूं और सामने की तरफ भाई तुम्हें दिख भी रहा होगा, ठीक है। अभी भाई मेन चीज ये है कि भाई मैं इसके ऊपर कैसे जाऊं यार। अबे एक सेकंड एक सेकंड भाई यहाँ पर रैंप लगा रखा है, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया यार, इस रैंप के ऊपर से मैं भाई बाइक को है ना कुदा कर भाई पेट्रोल पंप के ऊपर जा सकता हूं यार। लेकिन भाई एक सेकंड भाई मुझे पेट्रोल पंप के ऊपर कुछ तो दिखा भाई, एक सेकंड वहां पर मेडिसिन नहीं बल्कि भाई ये तीन चार चीजें क्या है। एक सेकंड स्नाइपर से देखते हैं। अबे ये तो ट्रायंगल है भाई, यहाँ पर एक दो तीन चार पांच, पांच ट्रायंगल इन्होंने रख रखा है। अबे लेकिन यहाँ पर तो भाई मेडिसिन थी ना भाई, मेडिसिन किधर चली गई है। अब गाइस मुझे ये लग रहा है कि भाई मेडिसिन है ना इन पांच ट्रायंगल के अंदर किसी एक ट्रायंगल के अंदर होगी, ठीक है। अब भाई सबसे पहले तो मुझे पेट्रोल पंप के ऊपर जाना है यार इस बाइक को लेकर। तो चलो भाई रैंप से है ना बाइक को कुदाते हैं एंड सीधा पेट्रोल पंप के ऊपर चलते हैं, ठीक है। वहां पर जाकर ही पता लगेगा कि भाई मेडिसिन किधर है। अभी चलो यार धीरे से मैं अपनी बाइक को यहाँ पर मोड़ता हूँ एंड भाई ये रहा सामने की तरफ रैंप। अभी भाई मुझे बाइक को ना फुल स्पीड में यहाँ से भगाना है और सीधा चलना है भाई पेट्रोल पंप के ऊपर। और भाई अबे एक सेकंड भाई, अबे यार मैं कुछ ज्यादा ही तेज आ गया यार। अबे कितना दूर उछल कर चला गया भाई, भाई यार क्या हो गया यार। चलो यार वापस से चलते हैं फिर से। तो चलो यार अब की बार मैं अपनी बाइक को थोड़ा धीरे से चलाने वाला हूं ताकि भाई अपनी बाइक है ना एकदम दूर तक ना चली जाए यार, और रैंप के ऊपर से भी एकदम धीरे से चलाएंगे, ठीक है। तो चलो भाई यहाँ पर इतना ठीक लग रहा है, अभी टर्न लेते हैं, सीधा रैंप के ऊपर से चलते हैं एंड भाई एकदम पेट्रोल पंप के ऊपर जाना भाई, नीचे मत जाना, ठीक है। पेट्रोल पंप के ऊपर जाओ, ऊपर जाओ, ऊपर जाओ। और भाई फाइनली चलो यार फाइनली आ चुके हैं भाई हम एकदम पेट्रोल पंप के ऊपर। और अभी यहाँ पर भाई मुझे एक दो तीन चार पांच ट्रायंगल दिख रहे हैं यार, लेकिन भाई यहाँ पर तो मेडिसिन थी यार, ये ट्रायंगल कहाँ से आ गए? अब भाई मुझे जहां तक लग रहा है कि मेडिसिन है ना इन्हीं पांच ट्रायंगल में से एक ट्रायंगल के अंदर है। अब भाई मुझे है ना ये ट्रायंगल्स को हटा हटा कर यहाँ पर देखना होगा कि भाई मेडिसिन किसके अंदर है। तो भाई अभी है ना मुझे एक बहुत ही कमाल का आइडिया आया है, हम अपनी आरजीएस टूल की मदद से भाई इसे हटा सकते हैं यार इन ट्रायंगल्स को। मैं यहाँ पर लिखता हूँ भाई मोड ऑन यानी एमडी ऑन, और यहाँ पर देखो भाई अभी मोड ऑन हो चुका है, ठीक है। अब है ना हम इन ट्रायंगल को भाई पकड़ कर इनको हटा सकते हैं और भाई देख सकते हैं कि इसके नीचे मतलब कौन से ट्रायंगल के नीचे मेडिसिन है। तो चलो भाई जल्दी जल्दी से चलते हैं आगे की तरफ और इन ट्रायंगल को भाई फटाफट से हटा कर देखते हैं, ठीक है, किसके अंदर मेडिसिन है। अभी भाई सबसे पहले ये सामने के ट्रायंगल को हटा कर देखता हूं मैं, इसके नीचे है क्या? और भाई इसके नीचे तो नहीं है यार, और इसके नीचे से गिर भी नहीं रही। चलो भाई तू बाजू है, ठीक है। अभी ऐसे करके है ना मुझे सारे ट्रायंगल्स के अंदर देखना होगा, इसके अंदर, इसके अंदर भी नहीं है, और भाई इधर वाले ट्रायंगल्स के अंदर भी देखते हैं भाई किसके अंदर है यार मेडिसिन। भाई मतलब दो तीन खाली हो गए भाई, ये देखो इसके अंदर भी नहीं है। और चलो भाई फटाफट से मैं यहाँ से देखता हूँ भाई किसके अंदर मेडिसिन है।
तो चलो गाइस फाइनली मुझे यहाँ पर मेडिसिन मिल चुकी है। मतलब यहाँ पर जो बीच में ट्रायंगल था ना भाई फिफ्थ वाला ट्रायंगल उसके अंदर से भाई मेडिसिन मिल चुकी है, ठीक है। अभी हमने मेडिसिन तो कलेक्ट कर लिया। अभी एक काम करते हैं भाई, फटाफट से ना हम अपना सेकंड वाला वीडियो देख लेते हैं भाई, सेकंड वाले वीडियो के अंदर क्या है। तो चलो गाइस मैंने यहाँ पर सेकंड वाली क्लिप को भी लगा दिया है। और भाई इस वाली बिल्डिंग के ऊपर क्या है भाई? अबे ये तो एक बड़ी वाली माउंटेन ड्यू की बॉटल है भाई, और ये कितनी ज्यादा बड़ी है। और शायद से भाई मुझे लग रहा है कि ये अपना जो रैंप वाला एरिया होता है ना भाई, यहाँ पर जो बहुत सारे कंटेनर्स वगैरह रखे रहते हैं, वो शायद से है ना वहां की बिल्डिंग है भाई। अब देखो यार मुझे है ना बिना किसी देरी के फटाफट से वहां पर जाना होगा और भाई उस वाली बॉटल को कलेक्ट करना होगा। भाई वो कितनी ज्यादा बड़ी बॉटल थी यार, और मुझे लग रहा है कि भाई वो बॉटल का मतलब वो बॉटल कलेक्ट करने के बाद हमारे अंदर हल्क की ताकत आ जाएगी। अभी देखो यार मैं भाई सिटी के बीच से नहीं बल्कि भाई कोने कोने से जाने वाला हूं, क्योंकि भाई बीच से जाऊंगा तो हल्क भाई पकड़ के पीट देगा यार। तो चलो भाई जल्दी जल्दी से चलते हैं वहां पर और जाकर भाई उस बॉटल को भी कलेक्ट कर लेते हैं। तो चलो भाई फाइनली मैं इस वाली जगह पर आ चुका हूं और यहां पर जो तुम्हें बिल्डिंग दिख रही है ना भाई, हमें इस वाली बिल्डिंग के ऊपर जाना है। और भाई मुझे जहां तक लग रहा है कि मुझे ना ये सारे कंटेनर्स को यहां पर पार करके ऊपर जाना होगा और फिर जाकर भाई मैं उस माउंटेन ड्यू की बड़ी वाली बॉटल को कलेक्ट कर सकता हूं। अभी देखो यार मुझे जहां तक लग रहा है ये सामने के कंटेनर से मुझे जाना होगा। हाँ भाई यही रास्ता उस बिल्डिंग की तरफ जा रहा है। तो चलो भाई यहां से अपनी बाइक को जंप कराते और भाई एकदम धीरे से जाना यार, प्लीज फ्रैंकलिन गिराना मत भाई बाइक को, एकदम सेफली भाई धीरे धीरे धीरे। और भाई चलो फाइनली, अबे लेकिन एक सेकेंड, अबे आगे की तरफ तो रास्ता बंद है भाई। अबे भाई मुझे ऊपर की तरफ जाना है, मैं कैसे जाऊंगा यार? इन्होंने यहाँ पर रास्ता बंद कर रखा है ताकि भाई उस वाली बॉटल को कोई भी जाकर कलेक्ट ना कर सके। एक सेकेंड यार भाई मुझे यहाँ पर शायद से पैदल जाना होगा यार, ये दीवार टाप कर है। तो चलो भाई सबसे पहले तो यहाँ पर दीवार कूद कर मुझे आगे की तरफ जाना है और मुझे जहां तक लग रहा है मुझे पैदल जाना होगा यार उतना ऊपर तक भाई बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा यार ये वाला। अबे यार ये तो गिर चुका है भाई, जल्दी से उठ जाए यार, जल्दी से हमें जाना है ऊपर की तरफ। और भाई चलो यार जल्दी से चलते। अबे लेकिन नहीं भाई एक सेकेंड, यहाँ पर तो इन्होंने ऑटो रिक्शा रख रखा है। चलो भाई कोई बात नहीं भाई, यहाँ पर ऑटो रिक्शा से हम चलेंगे ऊपर की तरफ। मतलब भाई यहाँ पर है ना हमें आगे तक भाई ऑटो से जाना होगा यार। तो चलो भाई जल्दी से ऑटो को चलाते हैं। और भाई ये ऑटो फिसलेगा तो नहीं यार, मुझे भाई वही डर लग रहा है कि भाई ये फिसल कर नीचे ना गिर जाए यार, क्योंकि भाई मेरी बाइक भी ऊपर है, फिर भाई मैं ऊपर नहीं आ सकता। तो चलो भाई जल्दी से लेकर ऑटो को चलते हैं ऊपर की तरफ। और भाई अभी है ना मुझे बहुत ज्यादा ऊपर की तरफ जाना है और जाकर भाई उस बड़ी वाली माउंटेन ड्यू की बॉटल को कलेक्ट भी करना है। लेकिन भाई अबे एक सेकेंड भाई आगे की तरफ भी रास्ता बंद है यार। भाई यहां पर देख सकते हो आगे की तरफ भी एक जाली लगा रखी है भाई, मतलब इससे आगे ऑटो नहीं जाएगा। मतलब भाई कितना ज्यादा इन्होंने दिमाग लगाया यार। और एक सेकेंड भाई जाली के उस पार यहाँ पर अपनी ट्रोन बाइक लगा रखी है भाई इन्होंने। मतलब भाई आगे का सफर हमको अपनी ट्रोन बाइक से करना होगा। भाई क्या ही दिमाग लगाया यार इन्होंने। चलो चलो भाई जल्दी से उठ, अबे उठ जा भाई, भाई ये बार बार गिर जाता है यार। तो चलो भाई फटाफट से भाई ट्रोन बाइक को लेते हैं एंड भाई आगे की तरफ चले जाते हैं, ठीक है। और भाई आगे का रास्ता भी मुझे क्यों बंद लग रहा है भाई, एक सेकंड जल्दी से चल भाई ऊपर। भाई यहाँ पर देख सकते हो यार इन्होंने यहाँ पर दीवार लगा रखी है भाई, मैं आगे कैसे जाऊं। अब देखो यार गाइस तुम्हें भी पता होगा कि भाई ये एक ही रास्ता भाई इस वाली बिल्डिंग के ऊपर जाता है और इन्होंने भाई यहाँ पर ये दीवार लगा रखी है यार, तो मैं उस वाली बिल्डिंग के ऊपर कैसे जाऊंगा।
लेकिन भाई एक सेकेंड यार, पहले तो मैं अपनी बाइक को आगे लेता हूँ भाई, ये बार बार फिसल रही है, अरे पीछे जाने लग रही है, ठीक है। अब भाई फटाफट से मुझे है ना कुछ भी नहीं करना भाई, अब स्ट्रेटली जाना है भाई, मैं वापस नहीं जा सकता, मेरे पास और कोई रास्ता भी तो नहीं है। तो चलो भाई मैं यहाँ से जाता हूँ, लेकिन एक सेकेंड, अभी यहाँ पर एक नया रास्ता किसने बनाया है भाई? ये, ये तो नहीं था भाई, लास्ट है ना यही कंटेनर था, लेकिन भाई ये नया रास्ता किसने बना दिया? और भाई साहब आगे की तरफ तुम देख सकते हो वहां पर रोटेटिंग कंटेनर्स वगैरह सब कुछ है। मतलब भाई इन्होंने एक अलग से मुश्किल रास्ता बनाया भाई यहाँ पर जाने के लिए। अगर कोई जाली दीवार वगैरह पार करके भी आएगा ना तो भाई इन्होंने देख सकते हो कितना ज्यादा मुश्किल रास्ता कर दिया है। लेकिन भाई कोई बात नहीं भाई, मैं अपनी सिटी को बचाने के लिए भाई ये वाला रास्ता भी पार कर दूंगा। अभी चलो यार मैं इस वाले कंटेनर के ऊपर आ चुका हूँ, मुझे है ना थोड़ा यहाँ पर संभाल कर रहना है ताकि मेरी बाइक भाई फिसल कर नीचे ना गिर जाए, ठीक है। फिर भाई अगर मैं एक बार नीचे गिर गया तो भाई वापस मैं नहीं आ सकता, क्योंकि भाई मैंने सारी चीजों को यूज कर लिया है, ऑटो रिक्शा वगैरह भाई फिर से मैं उनको यूज नहीं कर सकता, ठीक है। अभी चलो भाई धीरे से मुझे चलना होगा आगे की तरफ। और भाई एक रोटेटिंग कंटेनर मतलब एक रोटेटिंग कंटेनर मैंने पार कर दिया है, और एक है भाई, और भाई ये कैसे मैं पार करूंगा यार, ये बहुत ज्यादा मुश्किल लग रहा है भाई मुझे। मतलब भाई अगर इसके ऊपर मैं खड़ा भी होऊंगा ना तो मुझे लग रहा है कि ये मुझे उठाकर फेंक देगा यार। अब भाई मुझे ना थोड़ा यहाँ पर दिमाग लगाना होगा। एक सेकेंड, मैं ना कुछ बाइक को इस टाइप से यहाँ पर खड़ी कर देता हूँ ताकि ये ना मुझे उठाकर भाई सीधा उस बिल्डिंग के ऊपर ले जाए यार जहां पर माउंटेन ड्यू रखी है। तो चलो भाई मुझे है ना कुछ इस टाइप से खड़े रहना। और हाँ भाई चल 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 भाई एकदम धीरे से यार, मुझे लग रहा है कि मैं नीचे ना गिर जाऊं यार, थोड़ा पीछे हो जाता हूँ। और भाई मुझे है ना भाई थोड़ा थोड़ा भाई थोड़ी और थोड़ा उठा और भाई चल चल चल, और भाई फाइनली चलो यार फाइनली हम इस वाली बिल्डिंग के ऊपर आ चुके हैं। तो चलो भाई मैं यहाँ पर बिल्डिंग पर तो आ चुका हूँ और अभी चलते हैं भाई सीधा माउंटेन ड्यू। अबे एक सेकेंड भाई, यहाँ पर तो माउंटेन ड्यू थी ना, लेकिन भाई इन्होंने ये क्या कर दिया भाई यहाँ पर। एक सेकेंड भाई मुझे देखने दो भाई, यहाँ पर भी दीवार लगा रखी है और शायद से भाई उस पार भी दीवार लगा रखी होगी यार इन्होंने। भाई मतलब इन्होंने माउंटेन ड्यू को पूरी तरीके से पैक कर दिया भाई ताकि यहाँ पर कोई भी अंदर ना जा सके। एक सेकंड मुझे यहाँ से देखने दो, यहाँ से रास्ता आएगा जाने का अंदर। देखो भाई यहाँ पर भी नहीं है, मतलब भाई कुल मिलाकर भाई इन्होंने इतना ज्यादा मुश्किल कर दिया माउंटेन ड्यू को कलेक्ट करने के लिए ताकि भाई कोई भी कलेक्ट ना कर सके। लेकिन भाई ये क्या है भाई, यहाँ पर एक दीवार का टुकड़ा क्यों रखा है भाई इन्होंने? खैर भाई इसको अबे यहाँ पर भी रखा है भाई, ये देखो इधर साइड भी रखा है। लेकिन भाई ये दीवार के टुकड़े लेकर मैं क्या करूं यार, मुझे इसके अंदर जाना है भाई, मैं अंदर कैसे जाऊंगा यार? मुझे भाई फटाफट से माउंटेन ड्यू को कलेक्ट करना है भाई, मैं कैसे कलेक्ट करूंगा? लेकिन भाई एक सेकेंड भाई यहाँ पर भी ये देख सकते हो सामने की तरफ यहाँ पर भी एक दीवार का टुकड़ा है, मतलब ये कोने में भी है क्या? ये देखो भाई यहाँ पर भी एक दीवार का टुकड़ा है। मतलब गाइस मुझे जहां तक लग रहा है भाई मुझे है ना यहाँ पर सीढ़ियां बनानी होगी भाई इनका यूज करके। मतलब भाई देखो जहां तक मेरा दिमाग कह रहा है भाई ये है ना ऐसा ही है, ठीक है। अब देखो यार इसके ऊपर तो मैं जा नहीं सकता, लेकिन भाई ये दीवार के टुकड़े यूज करके मैं इसके ऊपर जा सकता हूँ। अभी तुम्हें मैं बताता हूँ इसे कैसे करना है, ठीक है। अभी देखो यार मैं इसको है ना लेकर चलता हूँ भाई यहाँ पर, और इसे है ना मैं यहाँ पर सामने की तरफ लगा देता हूँ, ठीक है। और इसके ऊपर से हम चढ़ते चढ़ते भाई यहाँ पर है ना मैं चारों टुकड़ों को भाई एक के ऊपर एक लगाना है ताकि यहाँ पर बिल्कुल सीढ़ियां बन जाए, ठीक है। अभी मैं तुम्हें करके बताता हूँ, ठीक है। ये देखो एक लगा दिया अभी चलते हैं भाई यहाँ पर ये दूसरे टुकड़े को भी लेकर आते हैं, ठीक है। अब ये दूसरे टुकड़े को भाई मुझे है ना उसके ऊपर लगाना है ताकि भाई मैं यहाँ पर सीढ़ियां बना सकूं, ठीक है। तो चलो भाई इसे है ना ऊपर की तरफ थोड़ा उठा देते हैं और थोड़ा उठाना होगा भाई। यहाँ पर देख सकते हो ऐसे उठा कर है ना मुझे यहाँ पर चारों का मतलब चारों टुकड़ों का यूज करना है और सीढ़ियां बनाकर भाई मुझे ऊपर जानी है, ठीक है। कुछ ऐसा करना होगा भाई मुझे। ये देख सकते हो मैंने दोनों को लगा दिया है। अभी मैं तुम्हें ना इसके ऊपर चढ़ कर बताता हूँ कि ये वर्क कैसा करेगा, ठीक है। अभी भाई इसको थोड़ा बहुत यहाँ पर एडजस्ट कर देता हूँ मैं भाई, ये इतना ठीक है, ठीक है। अभी देखो यार मैं इसके ऊपर तुम्हें चढ़ कर बता देता हूँ कि ये कैसे वर्क करता है, ठीक है। ये देखो इसके ऊपर मैंने चढ़ दिया और ये देखो इसके ऊपर भी चढ़ दिया। ऐसे करके है ना मुझे और दो को लगाना है, फिर उसके बाद भाई मैं अंदर चला जाऊंगा। अबे यार ये गिर क्यों रहा है यार, चलो भाई कोई बात नहीं। चलो भाई फटाफट से उन दोनों टुकड़ों को भी लगाते हैं एंड सीधा जाकर भाई माउंटेन ड्यू को कलेक्ट करते हैं। तो ओके गाइस यहाँ पर तुम देख सकते हो भाई मैंने चारों टुकड़ों को एकदम भाई लाइन से यहाँ पर लगा दिया है और भाई ये कितना ज्यादा मस्त और एकदम सीढ़ियों की तरह लग भी रहा है। अब चलो भाई फटाफट से मैं इनके ऊपर चढ़ता हूं एंड अंदर जाकर भाई उस माउंटेन ड्यू की बोतल को कलेक्ट करते हैं एंड भाई उसके बाद हम सीधा बढ़ेंगे थर्ड चीज की तरफ। तो चलो भाई चलता हूं सीधा अंदर। तो चलो यार मैंने यहाँ पर माउंटेन ड्यू की बॉटल को भी कलेक्ट कर लिया है और अभी बस भाई बच रही है एक आखिरी चीज जिसको कलेक्ट करने के बाद भाई मेरे अंदर आ जाएगी हल्क जितनी ताकत और मैं है ना हल्क जितना बड़ा भी हो जाऊंगा भाई। तो चलो यार थर्ड वाली क्लिप को भी यहाँ पर प्ले करके देख लेते हैं। तो ये रही भाई वो थर्ड क्लिप और भाई ये अपने जुरासिक पार्क के अंदर जा रही है और भाई ये क्या है, अबे यार ये तो एक बड़ी दूध की बॉटल है भाई, मिल्क की बॉटल है और भाई इसे रखा है भाई अपने जुरासिक पार्क के अंदर। और भाई मुझे लग रहा है कि वहां पर भी है ना कोई ना कोई तिकड़म तो जरूर होगा। जैसे कि भाई तुमने यहाँ पर देखा होगा माउंटेन ड्यू के लिए इन्होंने कितना ज्यादा चीजें लगा रखी है भाई यहाँ पर। और मुझे जहां तक लग रहा है भाई वहां पर भी है ना कुछ ना कुछ तो होगा ही। तो चलो भाई फटाफट से चलते हैं भाई अपने जुरासिक पार्क की तरफ एंड वहां पर देखते हैं भाई क्या क्या करा है उन्होंने। अबे यार ये फिर से गिर गया भाई। तो चलो भाई मैं यहाँ पर फाइनली अपने जुरासिक पार्क की तरफ आ चुका हूं और अभी है ना मुझे गेट से भाई सीधा अंदर की तरफ जाना है और वहां पर मुझे मिल जाएगी भाई मिल्क की बॉटल। अभी चलो भाई फटाफट से यहाँ पर चलते हैं। चल भाई दरवाजा खुल जा, चलो भाई जल्दी जल्दी से अंदर चलते हैं, हमको बिल्कुल भी देरी नहीं करनी है यार। इससे पहले कि हल्क अपना घर को तोड़ दे, मुझे जल्दी से जाकर भाई उससे लड़ना होगा। लेकिन अबे एक सेकेंड भाई, ये क्या है भाई? भाई यहाँ पर कुछ तो है भाई, ये अपने स्नेक मॉन्स्टर्स यहाँ पर क्या कर रहे हैं भाई? और ये जाली वाली का क्या सीन है? अबे एक सेकंड भाई, यहाँ पर तो ये सब कुछ नहीं था ना, सिर्फ एक मिल्क की बॉटल थी। भाई मैंने आपको बोला था ना भाई यहाँ पर भी कुछ ना कुछ तिकड़म तो जरूर होगा, तुम देख सकते हो यार। मतलब भाई मिल्क की बॉटल की रक्षा के लिए इन्होंने इतने सारे स्नेक मॉन्स्टर को यहाँ पर रख दिया है। और भाई वहां पर तुम्हें बीच में जो ट्रायंगल दिख रहा है ना भाई, मुझे लग रहा है कि उसके आसपास ही मिल्क की बॉटल है। लेकिन भाई मिल्क की बॉटल लेने के लिए मुझे इन सारे स्नेक मॉन्स्टर्स को पहले मारना होगा भाई। मतलब ये कितने ज्यादा है भाई, इनका ये पूरा झुंड है। अगर मैं यहाँ पर कुछ भी गलती कर देता हूं तो भाई ये मुझे है ना भाई कच्चा चबा जाएंगे यार। तो चलो भाई इनको धीरे धीरे से मारते हैं और भाई जल्दी जल्दी से मुझे इन्हें मारना होगा, ठीक है। चलो भाई ये मर गया, यहाँ पर एक गोली मार देते हैं एंड भाई जल्दी जल्दी से मारना होगा, ठीक है। इससे पहले कि कोई स्नेक मॉन्स्टर को पता लग जाए कि मैं यहाँ पर दूध की बॉटल लेने के लिए आया हूँ, जल्दी जल्दी से भाई सारे स्नेक मॉन्स्टर्स को मैं मार देता हूँ, ठीक है।
एक तो रहा भाई ये कोने में, भाई किधर जा रहा है भाई तू, भाई जल्दी जल्दी से मार। और हाँ मुझे याद रखना है कि मैं इसके अंदर है ना ना चला जाऊं, मतलब स्नेक मॉन्स्टर को मारना होगा मुझे पहले, फिर इसके अंदर जाना होगा, ठीक है। अगर मैं ऐसे ही जाऊंगा तो भाई सारे के सारे मेरे पीछे पड़ जाएंगे। तो चलो भाई इधर की तरफ एक जा रहा है भाई, भाग के भाई किधर जा रहा है साले तू, चल भाई मर जा। अबे एक सेकंड ये क्या हुआ? तो चलो भाई फटाफट से मैं सारे स्नेक मॉन्स्टर को यहाँ पर मार देता हूँ। तो चलो गाइस मैंने सारे के सारे स्नेक मॉन्स्टर्स को यहाँ पर मार दिया है और अभी फाइनली भाई मैं जाकर उस दूध की बोतल को कलेक्ट कर लूंगा और उसके बाद भाई मेरे अंदर आ जाएगी हल्क की ताकत, मतलब हल्क जितनी ताकत, और मैं उतना ज्यादा बड़ा भी हो जाऊंगा, ठीक है। हल्क भाई रुक जा साले, मैं आ रहा हूं तुझे मारने के लिए। अभी भाई चलो यार जल्दी से मैं चलता हूं अंदर की तरफ और उस दूध की बोतल को पीते हैं एंड चलते हैं भाई सीधा हल्क से लड़ने के लिए। तो भाई ये तुम देख सकते हो यार सामने की तरफ से आ रहा है हल्क। अब भाई मैं इस वाले हल्क को बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला, साला इसने मेरी पूरी सिटी को तोड़ दिया है ना, अभी मैं इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा भाई। ये ले ये ले भाई, ये ले तू साले खा, ये ले मुक्के खा, मेरी सिटी पर हमला करके मेरी सिटी को तोड़ेगा भाई, मैं तुझे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा भाई। इसे है ना मैं पूरी तरीके से मार दूंगा, कूट दूंगा भाई, इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा मैं। मेरी पूरी सिटी को इसने तोड़ा है ना भाई, ये ले ये ले मुक्के और एक ले भाई। चलो यार फाइनली हमने हल्क को यहाँ पर हरा दिया है। बाकी भाई इस वाली वीडियो को लाइक करके यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी ही और वीडियोस के लिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।